हेलो यूट्यूब फैमिली, मैं ममता सिंह, मैं YouTube channel Mamta and Santosh blog में स्वागत है। फिर नमस्ते, घड़ी में बज रहे हैं दस और आप लोग कैसे हैं? आप लोग बहुत ही अच्छे, स्वस्थ, मस्त होंगे फ्रेंड। तो जो भी मैं ब्लॉग डालती हूँ आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड देख सकते हैं आज मैं छत पर आ गई हूँ और आप लोग सोच रहे हैं छत पर मैं क्या कर रही हूँ। तो मैं आज आप लोग को आम की रेसिपी, मतलब आम का अचार की रेसिपी आप लोग से शेयर करूँगी। तो फ्रेंड देख सकते हैं छत पर आई हूँ और छत पर आम बहुत सारे लगे हैं। तो मैंने सोचा आज आप लोग को आम की रेसिपी शेयर करती हूँ, जो कि मैं दादी नानी मम्मी जिस तरह डालती हैं गांव साइड में, आप लोग को बिना धूप में न सुखाए हुए सालों साल चलने वाला आम का रेसिपी शेयर करूँगी, जो कि बहुत ही सरल तरीका है, बहुत ही झटपट झटपट बनने वाला आम का अचार, जो कि फ्रेंड्स आप लोग खास टिप्स आप लोग को मैं दूंगी, जो कि आपका अचार है गारंटी की ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं फ़िलहाल मैं छत पर आई हूँ और धूप भी बहुत ज़्यादा है फ्रेंड। तो मैं अकेले वीडियो शूट कर रही हूँ और थोड़ा बहुत अगर आप लोग को मतलब वीडियो में थोड़ा गलती लगे फ्रेंड उसके लिए सॉरी, क्योंकि अकेले शूट करना पड़ रहा है और बाबू लोग भी नहीं है, इसलिए थोड़ा सा मतलब कि अच्छे से अगर नहीं दिखाई देगा उसके लिए भी सॉरी बोल रही हूँ। तो फ़िलहाल देखते हैं फ्रेंड्स छत पर बहुत सारे आम लगे हुए हैं। तो चलिए इसको मैं फटाफट तोड़ूंगी और धूप भी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर मैं एक बर्तन ले ली हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए मैं फ्रेंड्स सारे जो कि थोड़ा जितना आम हमको अचार का डालना है मैं तोड़ लेती हूँ। देख सकते हैं कितने सारे आम लगे हैं आम मतलब अचार का। तो ये अचार का ही आम है फ्रेंड्स, जिसे कि कोई भी एक मीठा वाला अचार आता है, मतलब आम आता है तो उसका भी आप डाल सकते हैं, लेकिन उसका जो स्वाद है अचार का वो अच्छा नहीं रहता है। तो ये मतलब ये थोड़ा खट्टापन है फ्रेंड, तो इसका जो कि अचार बहुत ही अच्छा आता है। देख सकते हैं कितने सारे आम लगे हुए हैं। तो चलिए मैं फटाफट सारे आम तोड़ लेती हूँ, देख सकते हैं फ्रेंड। तो मैंने सोचा छोटा सा आप लोग को मैं अचार की भी रेसिपी शेयर करती हूँ, जो कि मैं काफ़ी दिन से मतलब हर साल में डालती हूँ, मेरा अचार भी नहीं ख़राब होता है, सालों साल चलता है। तो देख सकते हैं इतना मैं आम तोड़ ली हूँ फ्रेंड, धूप भी देख सकते हैं बहुत सारे हैं। तो फ्रेंड्स जितना हमको अचार में आम चाहिए मैं बस उतना ही तोड़ूंगी। तो थोड़ा मैंने सोचा आज आप लोगों को मैं कई दिन से मतलब टाइम नहीं मिल पा रहा था, बड़ी मम्मी के घरे पूजा आ, मतलब था, इसलिए वहाँ पर मैं चली गई। तो मैंने सोचा आज आप लोग को आम की रेसिपी की शेयर करती हूँ अचार की। तो आप लोग फ्रेंड्स आप लोग को बता दूँ जिस तरह से बड़हर का, कटहल का जो भी मसाले उसमें चाहिए फ्रेंड, वो भी मतलब आम के ही आ, आ, जो कि मसाले उसमें भी वही मसाले चाहिए। तो देख सकते हैं इतना मैं फ्रेंड्स आम तोड़ ली हूँ और जितना इसमें थोड़ा सा पका है और थोड़ा सड़ा है उसको मैं बाहर निकाल रही हूँ फ्रेंड। और छत पर हूँ फ्रेंड्स, तो छत पर बहुत सारी हवा चल रहा था, मतलब हवा चल रहा थी, इसलिए मैंने सोचा अपना आवाज़ देती हूँ और मेरा आवाज़ बिल्कुल नहीं सुनाई दे रहा था आप लोग को, इसलिए मैंने सोचा कि अपना आवाज़ ओवर करके आवाज़ देती हूँ। तो इसको पानी थोड़ा सा डाल के फिर एक दो पानी अच्छे से धो लूँगी। इसको मैं धूप में भी बिल्कुल नहीं सुखाऊंगी फ्रेंड, मतलब देख सकते हैं फ्रेंड इसका जो ऊपर का भाग है फ्रेंड इसको मैं कट कर लूँगी। इसमें थोड़ा दूध होता है फ्रेंड, अगर कहीं भी आपके हाथ में, फेस पर कहीं भी लग जाए तो घाव बना लेता है, जिसको गांव साइड में चोपी बोलते हैं फ्रेंड्स। आप लोग क्या बोलते हैं, इसमें दूध निकलता है फ्रेंड। तो इसको अच्छे से सूती कपड़े में मैं पोंछ लूँगी और इसको मैं अलग बर्तन में रखती जाऊँगी। तो इसको दो पानी में फ्रेंड्स आप ज़रूर धो लीजिए। तो देख सकते हैं इसको मैं इस तरह से फ्रेंड्स छत पर मैं आप लोग को छत पर ही दिखा रही हूँ और उसके बाद चूल्हे पर ही दिखाऊंगी मसाले सारे भून के। तो देख सकते हैं फिर अच्छे से मैं ये सारे जो आम है उसको धुलने के बाद इसको अच्छे से मैं पोंछ लूँगी। और फिर यहाँ पर बता दूँ कि मैं गांव से हूँ तो मैंने सोचा आप लोग को आम का अचार की रेसिपी शेयर करती हूँ और आ, मैं बोली भी थी। तो देख सकते हैं इसको हाँ मतलब फ्रेंड्स चार भाग में कट कर लूँगी। जो बीज का भाग है फ्रेंड मतलब उसमें बीज रहता है उसको बाहर निकालूंगी। इस तरह से फ्रेंड थोड़ा कड़ापन हो गया है फ्रेंड, जो बीच में एक रेशा होता है फ्रेंड उसको भी मैं बाहर निकालती जाऊंगी और धूप में बिल्कुल नहीं सुखवाऊंगी फ्रेंड, जो ऊपर का भाग है उसको कट कर लूँगी। और उसके बाद चार भाग इस तरह से मैं, आप चाहे तो बड़ा छोटा आप जिस तरह से आप काटना चाहे काट सकते हैं आम को। तो मैं इसको चार भाग में काट रही हूँ फ्रेंड और देख सकते हैं इसका जो बीज है उसको बाहर निकाल रही हूँ। तो इसी तरह सारे जो आम है फ्रेंड इसको काट लूँगी और आप लोग को मैं चूल्हे पर मसाले भी भून के सिलबट्टे पर उसके मसाले को पीस के भी दिखाऊंगी। और फ्रेंड्स इस आप चाहे तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, तो मैंने सोचा सिलबट्टे पर ही सारा चीज़ करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से फ्रेंड्स सारे आम जो कि मैं आ, कट कर लूँगी और जो बीज का भाग है उसको इस तरह से मैं बाहर निकालती जाऊँगी और जो ये पतला एक रेशा आता है फ्रेंड उसको भी मैं निकाल दूँगी। तो देख सकते हैं फिर इसी तरह सारे आम हैं मैं कट कर लूँगी और बहुत ही आसान से आम आम जो कि कट मतलब हो जाता है फ्रेंड, आप चाकू की सहायता से मतलब काट सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आ, देख सकते हैं चाकू तो मैं नहीं ली हूँ फ्रेंड, थोड़ा सा कड़ा हो गया था, चाकू से नहीं कट रहा था। तो मैंने सोचा या इसी मतलब आ, आ, इसी का सहारा लेती हूँ। मतलब गांव साइड में इसको पहसुल बोलते हैं, हसुआ बोलते हैं। तो मैं आप लोगों को बता भी दे रही हूँ फ्रेंड। तो इसकी सहायता से मैं सारे आम इस तरह से कट कर लूँगी। अच्छे से धोने के बाद उसको पोंछ लीजिए फ्रेंड और धूप में बिल्कुल आप मतलब आप सुख नहीं सुखाएंगे तब भी आपका आम नहीं ख़राब होगा। तो मैं बिल्कुल धूप में नहीं सुखवाऊँगी फ्रेंड। और आप लोग को देख सकते हैं फिर इतना मैं आम कट कर ली हूँ, इसको चार भाग में कट की हूँ फ्रेंड। तो इसमें जो बीज है वो भी निकाल रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नीचे और नीचे चलने के बाद जो मसाले उसको मैं भून लेती हूँ और उसके बाद मैं आग नीचे जला दी हूँ फ्रेंड और उसके बाद मैं सिलबट्टे पर उसको पीसूँगी। तो इतना मैं आम फ्रेंड्स आप लोग मैं इतना आम अचार डालूँगी। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं नीचे और आप लोग को भी दिखाते हैं मसाले कौन-कौन चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड मैं नीचे आ गई हूँ और अच्छे से मैं धूप बिल्कुल नहीं सुखवाई फ्रेंड, देख सकते हैं। आप चाहे फ्रेंड्स इसको मतलब तोड़ने के बाद अच्छे से धोने के बाद आप सूती कपड़े में इसको अच्छे से पोंछ लेंगे तो आपका अचार मतलब धूप में भी नहीं सुखवाना होगा। तो देख सकते हैं फिर यहाँ पर मैं जो कि सारे मसाले हैं इसको आग पर भून रही हूँ। सूखी मिर्च है और सौंफ है, मेथी है, सरसों कुछ दाने फ्रेंड्स और जो कि राई है और फ्रेंड्स मेथी है, जो भी मसाले, खड़े मसाले, उसको अच्छे से मैं भून रही भून रही हूँ फ्रेंड। और यहाँ पर देख सकते हैं, इसको हल्का मैं भूनूँगी फ्रेंड, लाल थोड़ा ब्राउन कलर हो जाए, उसके बाद मैं बाहर निकाल लूँगी। तो इसको देख सकते हैं फिर थोड़ा सा मैं और भून लेती हूँ। तो इसको भूनने का होता है फ्रेंड मसाला जो कि अब अचार का होता है मतलब वो खाने का काफ़ी अच्छा लगता है, जो महक आता है फ्रेंड भुनने का बाद इसको पीसिए तो काफ़ी है। तो इसमें थोड़ा हल्का मैं गरम तेल कर रही हूँ फ्रेंड, हल्का ही करूँगी, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर मैं इसी कढ़ाई में मसाला निकालने के बाद इसमें जो सरसों का तेल है फ्रेंड, उसको मैं हल्का गर्म कर लूँगी। अब अचार में फ्रेंड जो कि तेल को हल्का गर्म करने के बाद, हल्का ठंडा करने के बाद इसको मसाला मतलब अचार में मिक्स करिए तो आपका अचार ख़राब भी नहीं होगा और सालों साल चलेगा। तो जो कच्चा तेल है फ्रेंड्स सरसों को आप भी वो वो आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत जल्दी जो कि अचार ख़राब हो जाएगा। एक बार मेरे मतलब ये मेरे अचार मेरे जिस तरह मैं डाल रही हूँ, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और बताइएगा। तो देख सकते हैं इसमें से हल्का धुआँ निकल रहा है फ्रेंड, तो मेरा तेल जो कि गर्म हो गया है और इसको मैं रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तो चलिए फिर इसको मैं रख देती हूँ ठंडा होने के लिए और जो मसाले मैं भुनी हूँ उसको सिलबट्टे पर पीस लेती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर मैं सिलबट्टे पर पीस रही हूँ और इसको थोड़ा मोटा रखूँगी फ्रेंड, जो मोटा रहेगा फ्रेंड तो मसाले मतलब अचार में काफ़ी खाने का अच्छा स्वाद आता है, तो इसीलिए मैं थोड़ा मोटा रख रही हूँ। फिर आप चाहे तो मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं, तो मैं सिलबट्टे पर ही पीस रही हूँ। तो जो मैं फ्रेश बड़हर जो अचार डाली थी आ, बिल्कुल वही जो मसाले फ्रेंड अचार में वही मसाले पड़ते हैं, कोई अलग नहीं फ्रेंड, घर के ही जो मसाले हैं उसी से। तो जो मैं बड़हर के अचार में डाली थी फ्रेंड, बस वही मसाले मैं इसमें भी ऐड कर रही हूँ। कोई मतलब अलग मसाला या कोई मार्केट से कुछ भी मैं नहीं लाई हूँ फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड जो मैं अचार है उसको इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी लगाने के बाद इसको मैं पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसमें मैं हल्दी डाल रही हूँ और नमक। आप लोग को बता दूँ फ्रेंड नमक का जो मात्रा होता है अचार में थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा तो आपका अचार बिल्कुल नहीं ख़राब होगा और हल्दी का मात्रा ज़्यादा रहेगा तो आपका अचार नहीं ख़राब होगा। हाँ, आप जब भी अचार निकालिए फ्रेंड तो आप आ, मतलब किसी चम्मच से या किसी चम्मच के सहायते से या किसी पौने के सहायते से निकालिए और हाथ में बिल्कुल पानी ना लगा रहे तो आपका जो अचार है बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो फिर नमक मात्रा मैं सबसे ज़्यादा रखती हूँ अचार में, तो इसको मैं पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर रख दी हूँ फ्रेंड, देख सकते हैं इसमें जो मसाले हैं फ्रेंड मैं ऐड कर ली हूँ और सरसों का जो तेल है ठंडा हो जाने के बाद इसमें मैं डाल दी हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसमें जो कि कितने अच्छे से कितने खिल के जो कि मेरा अचार आया है। तो चलिए फिर आप लोग को भी दिखाती हूँ, देख सकते हैं। और इसमें जो कि नमक और हल्दी और तेल, तेल भी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। तेल जो कच्चा तेल आता है उससे भी थोड़ा अचार में आ, मतलब आ, हल्का गर्म करके डालिए और आपका अचार बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो जो खास टिप है आप लोग को मैं बताई फ्रेंड, गारंटी है कि आपका अचार बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। अब नमक मात्रा सबसे ज़्यादा रखिए, थोड़ा सा चटका मतलब नमक का मात्रा ज़्यादा रहता है तो अचार भी नहीं ख़राब होगा और खाने का जो स्वाद है दुगना है। तो मेरे मुंह में तो बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है, इतना अच्छा अचार आप लोग भी देख सकते हैं।
और यहाँ पर मैं फ्रेंड्स इसमें सारे मसाले हैं उसको ऐड कर लूँ। आप चाहे तो इसको शीशा के जार में, किसी डब्बे में, किसी चीज़ में आप रख सकते हैं। तो इसमें जो अच्छे से मसाले मैं सब मिक्स कर रही हूँ फ्रेंड। और यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही मतलब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको एक बर्तन में रखूँगी। तो काफ़ी अच्छा है फ्रेंड, जो आप मसाले जो मतलब जो भून के मैं डाली हूँ उसका जो महक है वो काफ़ी अच्छा आ रहा है, उसका जो स्वाद है काफ़ी अच्छा आ रहा है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड, मसाले सारे भून के, हल्का भून के, और जो सरसों का तेल है उसको
देख सकते हैं इसी तरह मैं डब्बे में इसको भर दूँगी। आप चाहे तो इसको धूप भी डब्बे में भर के दिखा सकते हैं। तो मैं कोई ज़रूरत नहीं फ्रेंड, जो सरसों का तेल गर्म करके डाली हूँ उससे आपका अचार जो कि लंबे समय तक चलेगा और ख़राब भी नहीं होगा। तो इस तरह आपको फ्रेंड्स मैं एक छोटा सा टिप दे रही हूँ, जब भी आप अचार में तेल डालें हल्का गर्म करके उसको थोड़ा ठंडा करने के बाद उसमें आ, मतलब अचार में डालें और उसके बाद थोड़ा नमक का जो मात्रा वो ज़्यादा रखें, हल्दी का जो पाउडर है वो थोड़ा सा ज़्यादा रखें तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। सालों साल, दो साल, तीन साल, चार साल ऐसे भी चल सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसी तरह मैं फिर अचार हर साल डालती हूँ और मेरा लंबे समय तक चलता है। और जिस तरह से मेरे दादी नानी मम्मी डालती हूँ उसी तरह से आप लोग को मैं गांव साइड में दिखाई हूँ आम का अचार। और देख सकते हैं कितना टेस्टी बन के मुँह में मेरे तो पानी आ जा रहा है कि मैं कब इसको खाऊं, लेकिन थोड़ा सा मतलब इसमें टाइम लगेगा, दो तीन, दो या तीन दिन आम का जो कि थोड़ा सा इसमें जो मसाला, तो फिर आप चाहे तो इसको रोटी के संगे, दाल चावल संगे, सब्जी के संगे किसी साथ खाइए, काफ़ी टेस्टी लगता है। घर का जो अचार फ्रेंड्स वो मतलब बाज़ार के जैसा, मतलब बाज़ार अचार तो मतलब फेल है घर के अचार जैसा। और शुद्ध मतलब आप घर के ही सामान से सारे में ऐड के कोई बाहर नहीं। और मैं आप लोग गाँव साइड और मतलब मैं चूल्हे पर मैं सारा सामान दिखाई हूँ, सील बट्टे पे दिखाई हूँ, आप तो मिक्सी पीस सकते हैं। तो देख सकते हैं थोड़ा सा जो मसाला का फ्रेंड्स है थोड़ा मोटा रखिए तो आपका जो अचार है काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और तो देख सकते हैं फ्रेंड मेरा अचार बन के रेडी हो गया है और इसको मैं अभी डब्बे में भर दूंगी। तो आज का मेरा अचार का रेसिपी आप लोग को कैसा लगा, तो अच्छा लगा तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर भी कर दिया करिए। और
तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं आप लोग को गांव साइड में चूल्हे पर सारा सामान मैं करके दिखाई हूँ। तो कितना टेस्टी मेरा बन के अचार रेडी है। और इसको अभी मैं चल रही हूँ किसी डब्बे में रख दूँगी। आप चाहे तो जो शीशे का जार आता है फिर उसमें भी आप रख सकते हैं, तो आपका अचार ख़राब नहीं होगा। मैं धूप में बिल्कुल नहीं सुखाई थी, फिर इसको अच्छे से आप जो कि देख सकते हैं, आप चाहे तो इसको धूप में आम को काट के सुखाने के बाद उसको भी जो मसाले ऐड कर सकते हैं। तो मैं बिना धूप में ही डाले आप लोग को मैं मसाले दिखाई जो कि मैं अपने मम्मी जी से की हूँ और जो दादी नानी डालती हूँ मैं गांव साइड में, मैं उस तरह से आप लोग को मैं छोटा सा रेसिपी अचार का डाल के दिखाई हूँ। अगर अच्छा लगा तो प्यारा सा कमेंट जरूर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर कर दिया करिए फिर, और ऐसे ही सपोर्ट ऐसे प्यार बनाए रखिए। जो भी गलती उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, thank you, नमस्ते।